नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में पाकिस्तान ने जो 115 पेज का झूठ का पुलिंदा रखा है, उसके बाद से अंदरूनी राजनीति गरमाने वाली है। भारत अगले कुछ मिनटों में इसका जवाब देगा, उसके बाद राजनीति या इस माहौल में जो है सियासी गर्माहट शुरू हो जाएगी। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने राहुल बाबा को मोहरा बनाया है। राहुल बाबा हैं, उसमें उमर अब्दुल्ला है। दरअसल हुआ क्या था कि शुरू में जब अनुच्छेद 370 खत्म होने का ऐलान किया गया, तब तो कांग्रेस को समझ में नहीं आया कि स्टैंड क्या ले। कभी लोकसभा में कुछ स्टैंड रहा, राज्यसभा में कुछ रहा। अधीर रंजन चौधरी घिर गए क्योंकि उन्होंने यूएन का जिक्र कर दिया, जबकि यूएन पंडित जवाहरलाल नेहरू पहले प्रधानमंत्री इस मसले को लेकर के गए थे। बाद में जब राहुल गांधी ने जम्मू कश्मीर के दौरे पे गए, उसके बाद आकर के जो उन्होंने ट्वीट किया और जो बयान दिया, उससे राजनीति काफ़ी गर्मा गई थी। उसमें उन्होंने ये कहा था कि लोगों के अधिकारों का हनन हो रहा है, वहाँ पे काफ़ी क्रूरता बरती जा रही है, मीडिया के अधिकारों का हनन हो रहा है, जम्मू कश्मीर में स्थिति सामान्य नहीं है। उमर अब्दुल्ला ने कहा था कि इसके जो है चौंकाने वाले नतीजे होंगे, अभी इनको समझ में नहीं आ रहा है। आ, पाकिस्तान के दरअसल में केंद्र सरकार एक पक्षीय और हैरान करने वाला फैसला लिया है, इसके घातक परिणाम होंगे। यह कश्मीरियों के खिलाफ आक्रोश है। यह फैसला एक पक्षीय, गैरकानूनी और असंवैधानिक है। एक बहुत मुश्किल और लंबी लड़ाई सामने खड़ी है, हम उसके लिए तैयार हैं। उमर अब्दुल्ला ने ये कहा था। और राहुल गांधी ने, जैसा मैं आपको बताया कि कश्मीर के लोगों पे बर्बरता की जा रही है, टाइप टाइप का बयान दिया था। उसको लेकर के काफ़ी उनकी लानत मलानत की गई थी और काफ़ी आलोचना हुई थी। उसके पहले उनके और राज्यपाल सतपाल मलिक के बीच में टग ऑफ वार हुआ था। खैर, वो तो देश की बात है, लेकिन जिस तरीके से पाकिस्तान ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में झूठ का पुलिंदा रखने में राहुल गांधी और उमर अब्दुल्ला के बयानों का इस्तेमाल किया है, उसके बाद जैसे ही भारत जवाब देगा, निश्चित रूप से वो पाकिस्तान के पाकिस्तान का का जो खोखलापन है या जो कश्मीर को लेकर के वो दोहरा दोहरा रवैया अपना रहे हैं, यानी कि अपने यहाँ के लोगों पे जो बर्बरता बरत रहा है वो उसको नहीं दिखाई दे रहा है, वो सब जैसे ही उजागर हो, करेगा भारत, उसके बाद से देश की राजनीति में एक बार फिर गर्माहट आएगी, क्योंकि राहुल गांधी को घेरा जाएगा इस बात के लिए। उमर अब्दुल्ला की तो कोई खास बात इसलिए नहीं कि जम्मू कश्मीर के नेता है, जम्मू कश्मीर में ये परिवर्तन हुआ, लिहाजा वो बोलेंगे ही बोलेंगे, लेकिन राहुल गांधी को ये बयान भारी पड़ सकता है, क्योंकि अगले ही मतलब इसी हफ्ते के एंड में या अगले हफ्ते के शुरुआत में तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव घोषित होने वाला है। उसके लिए तैयारियां शुरू हो गई है। खुद कांग्रेस अध्यक्ष जो सोनिया गांधी हैं वो महाराष्ट्र के लिए, झारखंड के लिए और हरियाणा के लिए जो है अलग-अलग समितियां बना करके वहाँ पे चुनावी मोड में कांग्रेस भी आ चुकी है। तो बीजेपी जो है राहुल गांधी के इस बयान को जो है और जिस तरीके से पाकिस्तान ने उसका इस्तेमाल किया है उसको भुनाने की कोशिश करेगी। तो देखते हैं अब आगे क्या होता है। जब कुछ मिनटों में और भारत का जवाब आ जाएगा तब पता चलेगा कि भारत ने कैसे उसका जवाब दिया है पाकिस्तान को और फिर जो है कैसे यहाँ की राजनीति गर्म होती है। जैसे ही अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर।